नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए CBSE से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। CBSE कंसिडर कर रही है OPEN BOOK EXAMS करना फॉर क्लासेस 9 टू 12, जहां नौवीं और दसवीं के बच्चों के लिए इंग्लिश, मैथ्स, साइंस जैसे सब्जेक्ट्स में ओपन बुक करने की बात चल रही है। वहीं ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के बच्चों के लिए मैथ्स और बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स में OPEN BOOK EXAMS जाने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आपको समझा देता हूं कि OPEN BOOK EXAMS क्या होते हैं। OPEN BOOK EXAMS में विद्यार्थियों को अपने साथ नोट्स कैरी करने की अनुमति दी जाने वाली है, यानी वो किसी भी प्रकार के नोट्स एग्जाम में लेकर बैठ सकते हैं और उनको याद करने की यानी रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन गौरतलब हो, ये सिर्फ कुछ ही सब्जेक्ट्स में लगाया जाएगा, क्योंकि सोशल साइंस जैसे सब्जेक्ट्स में ओपन बुक की अनुमति नहीं दी जाएगी, वो सीधा-सीधा चीटिंग हो जाएगी। लेकिन मैथ्स, इंग्लिश और साइंस जैसे सब्जेक्ट्स में ओपन बुक का बेहद फायदा होगा। मैथ्स के फॉर्मूला रटने नहीं पड़ेंगे विद्यार्थियों को और वो अपने साथ मैथ्स के फॉर्मूलाज की लिस्ट ले जा सकते हैं और क्वेश्चन पेपर में देख के उसको सॉल्व कर सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी जो भाषा के सब्जेक्ट्स हैं उसमें भी ओपन बुक काफी काम आने वाला है। लेकिन इसमें भी विवाद छिड़ रहा है कि क्या इंडिया की एजुकेशन सिस्टम इससे खराब हो जाएगी और साइंस में भी ऐसा ही रहेगा। लेकिन जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है 2020 में लॉन्च करी गई थी और नरेंद्र मोदी जी भी काफ़ी अग्रसर हैं कि बच्चों को स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट में पढ़ाई कराई जा सके। इसी मिशन के चलते अब OPEN BOOK EXAMS की कंसिडरेशन सामने आने लगी है। कुछ दिनों पहले ही खबर आ रही थी कि CBSE 10वीं और 12वीं के बोर्ड्स भी दो बार करवाने वाली है और उसकी तो मैंडेशन 2025 से भी कर दी गई है। लेकिन अभी OPEN BOOK EXAMS की कंसिडरेशन शुरू की गई है। आपको बता दूं कि CBSE open book exams पहले भी करता है और स्कूल्स में बच्चों को इसकी प्रैक्टिस है, लेकिन किसी भी बड़े लेवल के एग्जाम यानी 9वीं से 12वीं में कभी भी OPEN BOOK EXAM नहीं हुआ था। इससे बच्चों का अपने आप पर भरोसा बढ़ेगा और वो बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। लेकिन इससे कहीं इंडिया की एजुकेशन क्वालिटी ना खराब हो जाए, ये भी एक बड़ा विवाद है। तो दोनों ही पक्षों की बात जायज़ है। लेकिन आपको क्या लगता है कि OPEN BOOK EXAMS करवाना विद्यार्थियों के लिए अच्छी बात है या नहीं? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और देश और दुनिया की तमाम ऐसी ही बड़ी खबरों के लिए बने रहिए India News के साथ।